कि फॉर सक्सेस चेंज इस नेसेसरी सफ़दा के लिए बदलाव जिरूरी है मैं एक बाद याद रखना फिर आपको बता रहा हूं आप एक चीज़ को समझी एच्छे से कि जो लाइफ अभी हम प्रेजन में जी रहे हैं मेरी बात को फिर अच्छे से समझना बिल्कु आप आपका घर है जो आपका इंटीर है जो आपका सरकल है जहां आपके बच्चे स्कूल में, जिस स्कूल में जा रहे हैं, जो वकेशन के लिए आप घूमने जाते हो, जो भी आपका present life है, क्या आप उसको permanent रखना चाहते हो, क्या आप उससे satisfy हो, सच में बताईए, बदलार चाहते हो, बदलना चाहते हो, तो एक बात हमें ये समझ ले प्रैक्टिकल, कि जिन्दगी में, जो चीजों से अभी हम satisfy नहीं है, अगर उसको बदलना चाहते हैं, तो उसको बदलने का एक ही तरीका है, कि हमें अपने आपको बदलना है, क्या करना है, हमें अपने आपको बदलना है, और जब तक हम अपने आपको नहीं बदलेंगे, क कुछ भी नहीं बदलने वाला समझो मेरी बात को जब तक हम अपने आपको बदलने को रेड़ी नहीं है हमारी लाइफ में ऐसा ही रहेगा जो अभी है मैं आपको क्लीर बता रहा हूं आपकी एज 20 की है 30 की है 40 की है 50 की है वाटेवर जो भी है लेकिन अगर आप प्रेजन में अपनी लाइफ से सेटिस्फाई नहीं हो इसका एक ही सिगनल है कि हमें बदलाव की जरूरत है हमें बदलना है यस और बहुत कम लोग होते हैं जो आगे आते हैं और अपने आपको बद इंडिया का जल्वाई वैसे ही गरम है यस यहां में लोग बहुत जल्दी गरम हो जाते हैं और बार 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 बताया जाते हैं यह किताबे बोलती है कि जिस एरिया का जल्वाई गरम है वहां लोग गरीब है रहते हैं कह रहते हैं गरीब रहते हैं तो बदलाव जरूरी है क्योंकि जो फ़सल हम काट रहे हैं उस फ़सल से अगर खुश नहीं है तो बीज बदलना जुरूरी है बीज नहीं बदलेंगे वही फ़सल मिलेगी जो अभी तक मिलेगे यह तो जब तक बदलेंगे नहीं ड screams कि तरफ नहीं जाएंगे अगर यह दिहनी बानेगे कि हमें चेंज होना है तो हम सकसास में हो लिए हमें चेंज होने के लिए यह जरूरी ए कि हम बदलाव के तरफ जाएंगे बहुत से लोग है जैसे bus connector की बात करें bench पे सोने वाला लड़का cycle पे powder बेचने वाला इनसान farmer family में सुबा अख़बार बाटने वाला गली में खेलने वाला पकोडे बेचने वाला पड्रोल बंपे पापा की death पे फटे कागज पे गाना लिखने वाली लड़की और बहुते लोग हैं ये वो लोग हैं जो जिन्दगी में कभी भी situation के गुलाम नहीं हुए और अपने आपको बदल के काम्याब हुए हैं example बहुते हैं सोचते हैं जैसे आप जानते हो रजनी कांट को bus connector था लेकिन अगर ये इतना famous है तो इसके पीछे एक ही चीज़ है कि इसने अपने जिन्दगी में बदलाफ जरूर किया क्या चीज़ किया है बदलाफ किया bus conductor से अगर यहां तक पहुँचने की बात है और इतना बड़ा superstar बनने की बात है उसके पीछे कोई luck नहीं है उसके पीछे कोई secret नहीं है एक ही चीज़ है कि उसने बदलाफ किया क्या किया बदलाफ किया और बहुत से लोग है शारू खान को आप जानते हो कितना इसने struggle किया bench पे सोने वाला अगर अभी 2017 के अंदर ये world का 8 number का actor था जो सबसे high paid वाला किस वज़े से एक ही चीज़ की वज़े से बदलाफ की वज़े से किस की वज़े से बदलाफ की वज़े से क्या आप ने कर सकते एक दो ही बोल रहा है क्या हमने कर सकते मुश्किल है मुश्किल नहीं है अगर comfort zone को छोड़ दे तो मुश्किल नहीं है लेकिन हम वो लोग हैं जो बिना कुछ करें बिना कुछ करें सब कुछ पाना चाहते हैं हम वो लोग हैं जो बिना कुछ करें सब कुछ पाना चाहते हैं यही चीज है बदलाफ की तरफ हम जानने चाहते हैं हम अपने आप में अपने मांड सेटर में इतना हम अपने आपको इतना कम अच्छा अपने आपको इतना सभी समझते हैं कि हमें दूसरे की बात सुनने सुनना अच्छा नहीं लगता हमें लगता है जैसे हमें बिलकुछ सही है जैसे हैं वैसे ही रहेंगे हम सही है अपलाइन भी गलता है लोग भी गलता है कम भी गलता है टी हम जैसे हैं वैसे हैं हमें क्या बदलने की जूरत हम तो सब जानते हैं यह आरो हम सब फ़क्ता आउ वह सका तो बदलने को और निर्मा की जो आपने देखा होगा एड उसमें एक छोटी सी लड़की की फोटो आती है यह सुरनू इन उनकी लड़की की चोटे छोटी लड़की की दह्त होगी थी इमेजेशन में उने वह फोटो बनाया और फोटो बना के वो लाला और जिंदगी में वीर्जन था बधलाओ किया और साइकल पे 60 साल निर्मा बेशने के बार भी इतना बड़ा आमपायर ख्याड़ किया क्या किया बदलाफ किया और ये इसलिए आप समझो आप एक बार बदलाफ के तरफ जाके तो देखो हमारी जिंदगी बहुत असान हो जाएगी अगर हम आप जिंदगी में बदलाफ के तरफ कदम रखते हैं कि नहीं हमें बदलने की जरूरत है मैं 14 साल से इस नेट्रों मार्केटिंग नहीं हूँ इस 14 साल से नेट्रों मार्केटिंग के बाद भी मुझे आज लगता है कि मुझे बहुत कुछ बदलना है मुझे लगता है कि मैं ने अभी तक 10% मिंनी सिखा और मैं अपने आपको बदलने को रेडी हूँ इसलिए company नए plan की तरह जा रही है नए product की तरह जा रही है नई planning की तरह जा रही है सब कुछ company में सही चलने के बाद भी क्योंकि हमें पता है कि बदलाफ की तरफ जाना जुरूरी है यह सुर्दो लेकिन यहां तो कई लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं सर जंग लग जाएगी पर बदलने को रेडी नहीं सर कोई कुछ नहीं फ़र्क पड़ता सर जैसे हैं वैसे रहेंगे सर नहीं हो पाएगा खाली खे बड़ी बड़ी कंटरी की जो क्रिक्ट टीम है वो बोलती है अगर क्रिक्ких का गोर देखना है तो इंडिया में खेलता है सचिंदि नुर कर के कुछ भी किया लेकिन आज हम दिरुबामिम्भानी में यानि कि इनका लड़का एक दिन का पतर कितना पैसा कमाता है कितना कमाता होगा 375 क्रोड कितना 375 क्रोड 375 क्रोड एक दिन की अर्णिंग किस वज़े से बदलाप की वज़े से और जब इनके वहां शादी हुई थी तो एक बहुत जड़ा वो चला था कि इतने पैसे लगा दी इतने पैसे लगा दी है लेकिन सबसे गरीब शादी की थी जोने पते क्यूंक क्योंकि एक आदमी अगर 20 महीना भी कमाता है तो अपने घर में लड़की की या लड़की की शादी करेगा तो चार-पांस लाख तो लगाता है यह सौर नो यानि कि चार-पांस लाख लगाएगा तो एक साल की इंकम तो लगाता दो साल की यह सौर नो कोई एक लाग महीने क ए left km लड़के की शादे में 20-30,000 लगाये का लड़के की तो अपने दो तीन साल की इंकम लगाएगाज मूव striking लेकिंए पिसरीनगे किस लिग शादि की सिर्फ bı Séith कर दिन की कमाई में साथ दिन की पैसे लगायाता को पला त्मचिये हैं एक तुरा anytime को शादिमें सबसे गरीब शादी थी क्योंकि साथ इन क्या पैसा लगाया था कि तो आप समझिए यह सब पॉसिबिल्टी है ना जो जो चीजें आपको बता रहा हूं उसके पीछे एक ही सीकर्ट है और एक बाद याद रखना जिंदगी में कि अमीर जो लोग है उनके पास कुछ ऐसे सीकर्ट है यह हम अप्लाई करनों को डिनी सीकर्ट होते हैं कुछ प्लाई कर आगे निकल जाओ गए कुछ अलग नहीं है सिर्फ कुछ तो क्या करते हैं, राइट टाइम पर क्या करते हैं, अपने आपको बदलते हैं, और जिंदगी में आगे जाते हैं, और हमें इस जीज को सम्झना, येस और नो, और देखते हैं कुछ बाते, जैसे पीछे लिखा, यनि कि ये फटे यू कागज भी गाना लिखती थी, लेकिन बहुत बड़ी वह नहीं है, उसके बाद, अब जुल कलाम जी को आप जानते हो, पहले भी उने बात किया, यह सोर नो, कितनी गरीफ फैमिली से निकले हैं, मच्यारी के लड़के थे, कितनी गरीफ फैमिली से निकले हैं, लेकिन इतना बड़ा काम किया है, तो उसके पीछे क् को बदलने को रेड़ी है इस और नो किया यहां आप लोगों कि यहां तेट्अ को लोग मुझे ञेटर not मलते है जो यहने कि जिन्दगी में सैटिस्वाई है का मतलब जिनकंतिम सचार होने वादा क्योंकि वो बोलते हैं जो है उसी से खूश है यस और नो एक बहुत पहले कहावत चले थी आपने सुनी हो कि जितनी चादर उतने पैर पसार हो यस यह सबसे बड़े निकब में आदमी लिखी हुई है क्योंकि वो कमफट जों से बहाद ही निकलना चाता है इसलिए बोलता जो क्युति खूश रहो वह आगे नेकलने के बेट नहीं है वोल्त जितनी चादर है उतने पैर पसार हो कमफट जों में तो इससे तो कुछ वोने वाला नही है अब यह जो लोग हैं इतनी चादर है पैर पसार से यह होते क्या यह लोग कब बने जब इनने बड़ा सोचा टेन हम्हें दिन हमें क्या करना हैं हम säga रहे रूं कि दाना पाज का ये-अ अपह उनका मारյ सका पाल्य सब्सक्रक्राइब करना जरूरी है क्या करना जुरूरी है मैं भी कभी आपकी त्रेनिंग में बैठता था यस और नो पीछे बैठता था मैं भी ऐसा था लेकिन अगर यहां पर किस वजय से और कौं कोंग यहां चाहता है आना चाहते हो यह सर नो यह आपका हक है यह आपका राइट आपको यहाँ पे आना है यह सर नो और मैंने मुझे ट्रेडिंग में एक चीज़ बताई थी अपला इनने बोला बोला जब आपका बिननस तब शुरू होगा जब आप यहाँ पर होंगे लोग आपके सामने होंगे यह सर नो और आपका भी बिननस तब शुरू होगा जब आप यहाँ पर होंगे और लोग आपके सामने होंगे और यह चीज़ आपको समझने जुरूरी है और यह चीज़ तब होगी जब हम किस की तरफ जाएंगे किस के तरफ जाएंगे बदला नहीं बदला बदला लेने को सब रेड़ी हैं उसने मुझे ये बोल दिया पताने किस बात की लोग इगो लेकर चलते हैं यह सर नो सर मुझे वरा मछ महदा बहूं को उसने मेरी ने तू बहुत इंसल्ट कर दी मैं विजहत कितनी थी पहले ये बता कितनी इंसल्ट कर दी देखो, जिन्दगी में ये सब चीजे होती हैं, लेकिन हमें अपना सोच का लेवल उपर लेके जाना है, कहां लेके जाना है? उपर लेके जाना है, जैसे आप जानते हो एगल के बारे में, कि एगल क्यों बोला जाता है, बर्स के बंची में बाज है, क्योंकि जब बारिश हो पूरेंगे मुश्किल आएगा सोच से उपर लेकर जाना लेकिन हम वो चोटी-चोटी चीजों में फ़ल जाते हैं इसलिए जिन्दगी में क्या चीज जुरूरी है बदलाव जुरूरी है बदलने को रेडी हो क्या आवाज आप लोगे क्या बदलाव आप लोगे अंदर बद आव यह को रेडी हो